नमस्कार छात्र मित्रों, Shree Swaminarayan Gurukul Chital ई क्लास में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम अभ्यास करेंगे कक्षा दस विषय हिंदी इकाई चार, जिसका नाम है एक प्रश्न चार उत्तर। लेखक का नाम है श्री प्रकाश, साहित्य प्रकार लेख। तो दोस्तों, पहले हम लेखक के बारे में अभ्यास करेंगे, यानी कि मैं आपको लेखक का परिचय देता हूँ, आप ध्यान से सुनिए। श्री प्रकाश हिंदी के जाने माने साहित्यकार है। उन्होंने अपनी लेखनी के द्वारा राष्ट्रभक्ति, सांस्कृतिक उत्थान, सामाजिक उत्थान एवं समसामयिक समस्याओं पर प्रकाश डाला है। उनकी भाषा सरल एवं सहज है। उन्होंने निबंध, लेख, संस्मरण, जीवनी पर भी अपनी कलम चलाई है। छोटी छोटी बातों पर गहरा चिंतन उनके साहित्य में देखने को मिलता है। तो अब हम पाठ की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, पहले मैं आपको पाठ का जो प्रस्तावना है उनके बारे में बात करता हूँ, आप ध्यान से सुनिए। किसी भी देश की उन्नति उसके गुणी, परिश्रमी, निष्ठावान, जिम्मेदार, उदार तथा विवेकशील नागरिकों पर आधारित होती है। हमारे देश को ऐसे सच्चे और ईमानदार नागरिक की आवश्यकता भी है जिनकी कथनी और करनी में अंतर न हो। वे जो काम ले उसे निष्ठापूर्वक संपन्न करे। साथ ही उन्हें दूसरों के प्रति अपनी जिम्मेदारी का भी एहसास होना जरूरी है। प्रत्येक नागरिक को श्रम का महत्व समझाना चाहिए और यह बात मानकर चलना चाहिए कि संसार में कठिन परिश्रम के बिना कभी किसी को कुछ नहीं मिलता है। संसार में जो भी बड़े हुए हैं वे सब अथक परिश्रमी रहे हैं। देश को अथक परिश्रम करने वाले नागरिकों की आवश्यकता है। इसके अलावा नागरिकों में उदारता का गुण होना भी आवश्यक है। उनमें नवयुवकों को आगे बढ़ाने की उदारता होनी चाहिए। वे लोगों की काम सीखने में मदद करें। लोग ऐसे हो जो अपने गुण, अपनी कला लोगों को देने में संकोच न करे। देश को ऐसे ही कर्मठ और उदार नागरिकों की आवश्यकता है। लेखक को यह प्रश्न अक्सर कचोटता रहता है कि देश में कई विशेष पुरुषों के होने और बड़े-बड़े आंदोलन होने के बावजूद हमारा देश उन्नति क्यों नहीं कर रहा है।
अवसर आने पर वे यह प्रश्न अपने उन विदेशी मित्रों मित्रों से भी पूछने से नहीं झिझकते, जिन्हें यहाँ रहते हुए देश के बारे में अच्छी जानकारी होती है। प्रस्तुत पाठ में यह सवाल उन्होंने अपने चार विदेशी मित्रों से पूछे हैं। चारों महानुभावों ने इस प्रश्न का उत्तर अपने अपने ढंग से दिया है। इसका निष्कर्ष यह है कि देश कभी उन्नति कर सकता है जब सभी लोग पूरी ईमानदारी, लगन और निष्ठापूर्वक अपने काम करें। तो अब हम पाठ की शुरुआत करते हैं, आप ध्यान से सुनिए। लेखक देश की दशा को लेकर चिंतित है। यह शब्द जो है खब्त, तो खब्त का अर्थ है चिंतित। उन्हें इस बात की चिंता है कि देश में कई विशेष पुरुष है और यहाँ कई बड़े-बड़े आंदोलन भी हुए हैं, हम जानते ही हैं। फिर फिर भी हमारा देश उन्नति क्यों नहीं कर रहा है? यह प्रश्न उन्हें परेशान करता रहता है। पाठ का जो शीर्षक है, एक प्रश्न चार उत्तर। तो लेखक का प्रश्न है, हमारा देश उन्नति क्यों नहीं कर रहा है, यह प्रश्न है। आप ध्यान से सुनिए, एक प्रश्न चार उत्तर, ऐसा शीर्षक लेखक ने दिया है। तो एक प्रश्न क्या है? तो एक प्रश्न यह है कि हमारा देश उन्नति क्यों नहीं कर रहा है। यह प्रश्न उन्हें परेशान करता रहता है। यही प्रश्न वे अपने उन विदेशी मित्रों से भी अवसर मिलने पर पूछ बैठते हैं। लेखक के चार मित्र हैं, वो विदेशी है, तो विदेशी मित्रों से भी अवसर मिलने पर पूछ बैठते हैं जो यहाँ लंबे अरसे से रह रहे हैं और काफी अनुभवी है। अपने विदेशी मित्रों से यह पूछना उनका खप्त बन गया है। खप्त का मतलब होता है चिंतित। तो अब हम जानते हैं कि लेखक ने पहली बार अपने जिस विदेशी मित्र से यह सवाल पूछा, वे एक वृद्ध ईसाई पादरी थे। पहला मित्र जो है वो एक वृद्ध ईसाई पादरी है। खास मित्रों आप ध्यान दें, जो पहला प्रश्न लेखक पूछते हैं वो कौन है? तो वो है एक वृद्ध ईसाई पादरी। वे यहाँ लंबे अरसे से देश के दरिद्र लोगों की सामाजिक सेवा करते आ रहे थे। उन्होंने लेखक के प्रश्न के जवाब में कहा कि यहाँ के लोगों को अपने काम का गौरव नहीं है। क्या कहा?
उन्होंने लेखक के प्रश्न के जवाब में कहा कि यहाँ के लोगों को अपने काम का गर्व नहीं है, इसीलिए देश की उन्नति नहीं हो रही है। उनके अनुसार यहाँ के लोगों की कथनी और करनी में बहुत अंतर है। वे उदाहरण के रूप में नौकरियों के लिए आवेदन पत्र करने और नौकरी मिलने पर गुण बनाकर मालिक के साथ दुर्व्यवहार करने की बात बताते हैं। वे कहते हैं कि यहाँ के लोग आवेदन पत्र में अपनी निष्ठा और मालिक की शुभकामना की प्रतिज्ञा करते हैं, पर नौकरी मिलने ही मालिक के खिलाफ षड्यंत्र रचने लगते हैं। अन्य देशों में लोग इस प्रकार का व्यवहार नहीं करते। वे साधारण शब्दों में प्रार्थना पत्र लिखने, लिखते हैं और स्थान मिलने पर जान लगाकर काम करते हैं। तो लेखक की सहमति है। लेखक अपने पादरी मित्र की बात से सहमत है कि हमें अपने काम का गर्व नहीं है। वे कहते हैं कि हमारे देश की परंपरा में अपने काम का गर्व करने का आदेश है, पर हम उसे भूल गए हैं। इसका कारण है हमारी लंबी दासता। काम का गर्व करने की परंपरा पर ही आधारित है हमारे यहाँ का जाति भेद। आज भी लोग विशेष तिथियों पर अपने औजारों और बहियों की पूजा करते हैं, पर आज हम स्वधर्म निधन श्रेय यानी कि अपना कर्तव्य करते हुए मर जाना श्रेयस्कर है का आदेश भूल गए हैं। दूसरे मित्र का जवाब है, लेखक का प्रश्न है, एक प्रश्न चार उत्तर, हमें चार उत्तर मिलते हैं। तो एक प्रश्न है लेखक का कि हमारा देश उन्नति क्यों नहीं कर रहा है। तो पहला मित्र जो है पादरी ईसाई, उन्होंने बताया कि हमारे देश में जो लोग आवेदन पत्र करते हैं, नौकरी मिलने पर गुट बनाकर मालिक के साथ साथ दुर्व्यवहार करने की बात बताते हैं। अब दूसरे मित्र का जवाब है कि लेखक ने अपने प्रश्न का जवाब जिन दूसरे विदेशी सज्जन से जानना चाहा, वे I C S I A S, खास दोस्तों याद रखें, दूसरा जो मित्र है वो आई सी एस यानी कि आई ए एस के सदस्य एक वृद्ध सरकारी कर्मचारी थे। खास दोस्तों याद रखें, दूसरे विदेशी सज्जन से लेखक ने जानने की कोशिश की तो वो मित्र जो है वो आई सी एस यानी कि आई ए एस के सदस्य एक वृद्ध सरकारी कर्मचारी थे। उन्हें तीस वर्ष से अधिक यहाँ रहने का अनुभव है। कितने वर्ष? तीस। तीस वर्ष के अधिक यहाँ रहने का अनुभव है। उन्होंने लेखक के प्रश्न के जवाब में कहा कि देश की उन्नति न करने का कारण यह यह है, यह के लोगों का अपनी ज़िम्मेदारी न समझाना है। क्या बताया? देश की उन्नति न करने का कारण यहाँ के लोगों का अपनी ज़िम्मेदारी न समझना है। अर्थात उठाए गए काम को पूरा करने का गुण हम भूल गए हैं। अब हम जानते हैं किसी को किसी पर विश्वास नहीं है। पूर्व सरकारी कर्मचारी के अनुसार अपनी ज़िम्मेदारी न समझने के कारण लोगों में अविश्वास की भावना घर कर गई है। किसी को यह विश्वास नहीं रह गया है कि उसका काम समय पर होगा अथवा काम करने पर उसे समय पर मेहताना मिल पाएगा। किसी को किसी के व्यवहार के बारे में विश्वास नहीं है। हर व्यक्ति अपनी सुविधा देखता है, दूसरों के कष्ट किसी को परवाह नहीं है। यह सब अपनी ज़िम्मेदारी न समझने का परिणाम है। तो इस तरह दो मित्र मित्रों ने जवाब दिया। लेखक का जो प्रश्न है कि हमारा देश उन्नति क्यों नहीं कर रहा है, तो पहला जो मित्र है पादरी ईसाई, उन्होंने बताया कि जो लोग आवेदन पत्र करते हैं तो नौकरी मिल जाने के बाद अपने मालिक के साथ दुर्व्यवहार करते थे। दूसरा जो मित्र है वो आईसीएस के सदस्य है, उन्होंने बताया कि देश की उन्नति न करने का कारण यह के लोगों का अपनी ज़िम्मेदारी न समझना है। तो इस तरह दो मित्रों ने जो जवाब बताया वो श्रेष्ठ है। अब हम भाग दो में दूसरे जो दो मित्र है वो क्या जवाब देते हैं इसके बारे में हम जानकारी प्राप्त करेंगे, लेकिन भाग दो में। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.